गुज़िश्टा दिनों कराची में सोचल पॉलिटिकल सेश्विशन आफ पाकिस्तान के हवाले से एक तक्रीब आठ पाकिस्तान में मनक्त हुई जिसमें मलक की सियसी वा समाजी सुरत इत्याल पर सेहरे हासल गुफ्त की गई और मलक की चाफिकल दिज़ शरक्सियात ने शरक्त की जिसमें साविख वजिर अला बलुचस्तान डाक्टर अबद्लमालिक बलोच अपने अपने खेलात का इधार करते हुए कहा कि मलक में जो इस मुल्क को मदबूत और तवाना करना होगा क्योंकि इस वक्त यूनिटी और इतिहादी सबसे वड़ी कुवत है जो मुल्क को मदबूत और इंट्रैक्ट रख सकती है इस मौके पर यूसफ मस्ति खान, मसूद नूरानी, प्रोफेसर इजास्पुरेशी, डाक्टर जाफर एमद, इजीज चांडियो और दिगर अरकान भी मुझूद थे तक्रीब के एक्ताम पर जब हमारी कुछ लोगों से मुलकात हुई और हमने इस तक्रीब के बारे में उनसे पूछा तो उन्हें ने बताया कि यकिनन एक शांदार प्रोगाम था और ऐसे प्रोगाम होने चाहिए और जारी रहने चाहिए चाहिए एंडर सिविलाइजेशन हो गंदाबक सिविलाइजेशन हो या महगड़ हो ये तमाम कौमें उनकी आपशूट्स हैं ये एक दिन पैदा नहीं हुए हैं इनकी अपनी एक तारीख है जुआन है सकाफत है जिन पे हम नास करते हैं लेकिन इस वक ये शदीद मुश्किलाग के शिकार हैं ना सिर्प इस वक बलके जब सी ये मुन्ट वजूद में आया है हमारी कौमी तश्फुस को रोज बारोज उसके खत्राग बढ़ते रहते हैं यहां यकीन दोस्तों ने कहा कुछ फिर मैं लाइट मोर में बात करूँगा कि यहां मुझूदा जो निजाम है यह जो सिक्यूर्टी स्टेट्स का जो कॉंसिप्ट डियोल अप हुआ है उसको एप्रिमेंट किया गया है यह इस मुल्के बीमारी का इलाज नहीं है इसके लिए बिल्कुल वेट फियर स्टेट का कंसिप्ट अपनाने की जरूरत है लेकिन यह इतना आसान काम नहीं है दोस्तों मेरी सीनियर्ज हैं युस्फ जान और जाफरी साथ मेरे तुनों सीनियर्ज हैं लेकिन यह अठादमी तर्मीम को जिस तरीके से हमने मैनिपुलेट किया वो अला जानता है कि इन मेंसे इन चीज़ों को निकालना कितना मुश्किल था अगर नेशनल पार्टी की जो रिक्मेंडेशन्स थी आप उनको देखें तो वो त्री सब्जेक्ट्स थे डिफिंस करंसी फारिन अभियस इवन हमने कॉम्निकेशन भी प्रवेशन उसको दे ली लेकिन अनपॉर्चनेट ली जब हमने करादा ले मकास्त की बगपो जड़ा तो वहां पे जो लोग बेटे हुए हैं उन लोगों ने कहा कि अब तुम लोग अपनी असलियत पे आगए हो यह जो तुम लोग कौम दोस्त और बाएं बाजूर के ख्यार रखने वाले लोग हो यह अब हमारी जो है ना नज़ियाती असासों को चेर रहे हो क्योंकि उसकी जो कॉमपोजिशन थी एक एक्स्ट्रीम डिसंट लिस्ट थे फजार अपानी अफ्रासियाब मैं रही मंदोफिर साहब और इसके कई दोस्त दूसरी जानवे एक्स्ट्रीम संट्रिस्ट थे एसे जफार वसीम सज्जार एक्स वाईजे उनको फेस्ट करना ब लाए लेकिन यहीं बद्गिसमती है कि उसमें काफी एक्रोच में तुरी नवर वान आया एक्रेवर्दी जाप नहीं सब्साब कि ते शुड भी डिवाल फर्दर तुटिस्टिक लेवल इसे ना चेले लेकिन इसके साथ कुछ जो और डिवाल हो थे उनकी एसेस्ट को डिव नो उनको नो पर्मनिक करना पड़ा जो लोगों ने एड़ाउप वेसेस्ट के रहे हैं तो इन जिए जो इस हुआ जो हम सुर्थ हाल फेस कर रहे हैं बड़ा मुश्किल है ये तमाम चीज़ों को टी करना इतना आसाल नहीं है मैं बनुश्तान की आपको मिशाल लेता हूं बनुश्तान में तो आज भी संडेमन का कानू चट रहा है कि नवाब को इस्ज़त दो बाकी खेर वो आँको खुद कंट्रोल करेगा और अब तक संडेमन की किताब को उन लोगों ने बड़े प्यार से रखा हुआ है यह तमाम सुरते हाल को चेंज करने के लिए हम और आप बैटे हुए हैं यह जो आठ दस सीटी हम लोग लाते हैं ना इमांदारी से ला जानता है कि किस मुश्किलाला से लाते हुए यह जो हमें हकूमत ही कोई इंकलाब नहीं था ना हम इंको लेने के लिए त्यार करें बड़किस्मती से बनुस्तान की हकूमत भी बड़नाम हो चुकी थी कि उसको आके मेरे गले में फिट किया हम तो लिखे देए थे कि मुसर्वी का है लेकिन दोस्तों का जो एक्स्पिक्टेशन था यकिनन वो इंकलाबी एक्स्पिक्टेशन थे और यह उखूमता एक गुलेशन जो लूस था अब एक लूस हुकूमत से इंकलाबी तवक्वात रखना मुझे से मिल साब ने का जब अफगानिस्तान में इंकलाब आया तो मिल साब ने जब मिले भी गोल्विक पिजर्जों से तो उसने का बेटा सोशल निजाम और कावलिशन बहुत इंवांस चीज़ हैं अभी तक तो अफ्टूम जो है ना अफगान ट्राइमलिसम से नहीं निकले हैं मैं मैं गुजारश कर लेता हूं कि यह जो हम तोड़े बहुत इसको मिनेज कर रहे हैं कि हमने अपने आपको पार्लिमेंट में वो किये एटियर से इसके बड़े मुश्क्ला वो कर रहे हैं जीत रहे हैं वो हमें पता है कि यह ओड़े नादेरे का जो हमें बवगत रहे हमें पता है कि ना कर यो कि ना करना इस मुल्क में कितना मुश्किल है वह हम भूबत रहे हैं हमें पता है कि रुजरान आम किसनी पीशी हम आ रहे हैं क्योंकि यहाँ पये हुक्म चलता है एक्दार नहीं चलता है जब आप एक्दार को हिनिया देंगे तो आप से बड़ा शियता हम कोई नहीं है अगर आप वुक्म आनेंगे तो आप पार्सा है अब हम यह कहते हैं कि सब्सक्राइब इसमें कोईशिक भी है नसर एक दो यह मिजॉर्टी पार्टियां लिगेशी है जापर सहाँ ने का अगर तीन क्राइटेरिया प्रतलेशी पार्टी के लिए नमबर वन इसमें पार्टी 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 के चांटी कर लें तो सब लिगेशी होना से बात नहीं है इंटरनेट डिमोक्रेशी तो दूर की बात अब अब हम उनसे तवको रख रहे हैं कि वो जो है एक रियास्त को वड़कियर रियास्त बनाएं जिसका इजन्दा ही नहीं है और हमारा हाल यह है कि हम बिक्रे हुए हैं यूसफ अजीज मक्सी ने एक दफ़ा कर लिखा था आप में एक शहर में कि फकर दानाईयों से उरादे बर नहीं आती जरूर आते हैं कि दानाओं में दीवाना हो जाएं क्या पाकिस्तान के दानिश्वार दीवाना बनने के लिए तैयारें तब्दीली लाने के लिए लेकिन हमला हम यह कोशिश कर रहे हैं बाइबाजू के बाटियों को यूसफ जान की ने जिसन ली उसकी सदारत भी किये लेकिन जो कुछ यहां तरकी पसंद चाहे हो कॉंपरेस्टों चाहे बाइबाजू के जो कुछ उनका आशी हुआ है वो हम सब के सामने हम सब को 30-40 आदर वो से दोस्तों मुझसे बहुत सीनियर हैं यही कराची का किसी जमाने में तरकी पसंदूरी का सबसे बड़ा बर्कास है अब क्या है मैं बलुच्तान के बारे में तीन-चार बातें आपके सामने रहूँगा कि इस वक्त बलुच्तान में जो एक डिक्टेटर ने एक आग लगाई वो आग अभी तक उसी तरह लगा हुआ है और हमारे नुजवान उनसे इखतलाब रखते हुए भी अभी तक लापता हो रहे हैं हमने इस दोरान बहुत कोशिश की बहुत एक अर्थत काम्यावी के करीब पहुंचे लेकिन पिर उसको भी खत्म किया गया हम जोड़े दें के जी आप इसको टेबल पे लाएं बाचीत के जरिए परुस्तान का मसला हल कर लें इसितरह एक अहर चीप अधिसन में शाहिद पहले हुआ है I don't know बनुस्तार में एक दीप्लिटिकलाइज़़ज़ज़़ प्रॉसेश शुक्त हो चुक्रा है इतना डीप मिटिकलाइजेशन खास पर जो कॉम्परेस और तरकी पसंद सेकुलर किसी के लोग हैं वो माशने में एक नहीं, दो, नहीं, तीर, नहीं, हर डिस्टिक्ट में तस-दस, लीटर पेदा कर रहे हैं, रातों रात, और एक इसी क्यादत, बनुस्टा में लाने की कोशिश कर रहे हैं, जिन उसका सक्से कोई वास्ता ही नहीं हैं। हम तो इस दे से सुर्थियाल का सामदा कर रहे हैं कि हम किस तरह अपनी कुलिटकल पार्टियों की वजूद को वरकरा रखें। कि अलेक्शन होते हैं, जो इस तरह एलेक्शन होता है, इस तरह का एलेक्शन, मैंने कमस्कम नहीं देखाता पहले, पच्चीस तारीक को एलेक्शन है, चोपिस तारीक को मनुस्टा में बकसे बर जाते हैं। हम उपको फून करते हैं कि फिलाने जगे पर फिलाने जगे पर बकसे बर रहें। कि आप लोग तुछूर बोल रहें, कहां बर रहें। हैं तो बलुस्तान में मजबूई तो परसिंद में इसमें कोई शक्त नहीं है कि हमें जोड़ने का जोड़ने की तरह चाहिए। मुझे आप दोस्ते इतिफाक है। लेकिन जब हम मेंसे कोई दोस्त उदा करेकल आप लोग हो जाएं। जिसकर एक आम आदमी वजिराला बन जाता है। तो अपने दोस्ते उसके उसके खिलाब जोएना रोज़ाना टीवी टाप शोक्स पे बोड़ना शूरू करते थे हैं। उसके साथ जोड़ने के बजाए उसको इतना आइसलेशन में ले जाने की कोशिश करते हैं। मैंने किसी दोस्तों का मैं गाया आप लोग सारे दिन जो है ना मेरे पीचे क्यों लगा है। आएगा कल कोई सर्दार नहों आप तुम लोग सारे चुप हो जाओगे। तो मैं आज़के इतिफा करता हूं कि यह जो बाएबादू का में प्रोस्स शुद किया है इसको आगे जाना चाहिए और सिंद्ध के तमाम कॉमपरिस्टों को भी अब हमारा आलमिया यह है कि हम तो एक तो आपस में नहीं जोड़ते हैं। बलुच्तान के कॉमपरिस्ट आपस में हम नहीं जोड़ते हैं सिंद्ध के आपस में नहीं जोड़ते हैं बागीं तो हम किस तरह जोड़ेंगे। ये एक ये रियलिटीज हैं अगर हम गये जी हम जोड जाएंगे हम इस तरह नहीं जोड़ेंगे तो मैं कुशिश अमारी रही कि इस तरह कि अगर डाइलाग हो जाए शायर कुछ रस्ता निकलें और हम दोस्तों को दावत भी देते हैं कि बलुच सामें जब भी कोई इस तरह करना हो चाते हैं हम उनकी मेजबानी के लिए त्यार हैं एक बात पिर सीनियर दोस्तों की मुझुदगी में मैंने कुछ ज़्यादा ही बात की मैं आप तमादोस्तों की कर दोस्तों के लिए बात कर दोस्तों के लिए कर दोस्तों की